हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govindlectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस क्लास में हम कक्षा 10 गणित विषय की workbook 2023-24 के worksheet नंबर 29 को सॉल्व करना सीखेंगे, जो कि आपकी प्रश्नावली वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल से रिलेटेड है। हमने worksheet नंबर 1 से लेकर 28 तक सभी को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है कि 12 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण कितना है 30 डिग्री। तो यहां पर हम सॉल्व कैसे करेंगे? हमें पता है कि त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, और जब तक कोई नहीं किया जाए हमें किसका ज्ञात करना है, लघु त्रिज्या खंड का ही क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो हम कहेंगे लघु त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, सूत्र क्या है, पाई आर स्क्वायर थीटा बटे में 360 डिग्री। ठीक है, तो यहां पर हम पाई का मान कितना है 3.14 रख लेते हैं, आर का मान 12 गुणा 12, थीटा कितना है 30 डिग्री बटे में 360 डिग्री, बटे में कितना है, बटे में है आपका 360 डिग्री। तो देखो 30 से ये कट जाएगा कितनी बार, 12 बार। ठीक है, 12 से 12 कट जाएगा, कितना बचेगा 3.14 गुणा 12 सेंटीमीटर स्क्वायर। जो 3.14 का जब 12 से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा 37.68 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हो जाएगा आपके लघु त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल। हमने केवल सूत्र लगाया है, हमारे पास आर यानी त्रिज्या दी हुई थी 12 सेंटीमीटर और थीटा का मान कितना दिया हुआ था 30 डिग्री, वो हमने मान सिंपल सूत्र के अंदर रख दिया है। आगे बात करें प्रश्न संख्या 2 की। घड़ी की मिनट की सुई द्वारा एक मिनट में रचित कोण का मान होता है। तो देखो हम लिख देंगे सॉल्यूशन, घड़ी की मिनट की सुई द्वारा, मिनट की सुई द्वारा एक मिनट में रचित कोण। ठीक है, तो घड़ी के द्वारा एक घंटे में यानी 60 मिनट के अंदर कितना कोण बनता है 360 डिग्री, और एक घंटे में कितनी मिनट होती है 60 मिनट। तो 360 में हम जब 60 का भाग देंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 6 डिग्री। ठीक है, यानी एक मिनट के अंदर घड़ी की जो मिनट वाली सुई है वो कितना कोण बनाती है, 6 डिग्री का कोण बनाती है। क्योंकि 60 मिनट में, 60 मिनट मतलब एक घंटा, उसमें कितना कोण बनाती है 360 डिग्री। तो एक मिनट में कितना बनाएगी, तो 360 में हम क्या करेंगे 60 का भाग दे देंगे, तो कितना आ गया 6 डिग्री। ठीक, आगे बात करें प्रश्न संख्या 3 की।
एक घड़ी की मिनट वाली सुई, एक घड़ी की मिनट वाली सुई जिसकी लंबाई कितनी है? 21 सेंटीमीटर। इस सुई के द्वारा 10 मिनट में रचित त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। ठीक है, यानी कि सुई की लंबाई यानी त्रिज्या वो कितनी है? 21 सेंटीमीटर, और कितने मिनट में? 10 मिनट में। तो हमें क्या करना है? 10 मिनट में रचित त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो इसको हम इधर अलग पेज पे सॉल्व करवा रहे हैं, इस इधर मैं सॉल्व करवा रहा हूं प्रश्न संख्या तीन को। तो हम कहेंगे, हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि जानते हैं कि घड़ी द्वारा घड़ी द्वारा एक घंटे यानी कि 60 मिनट में 60 मिनट में रचित कोण कितना होता है? 360 डिग्री। ठीक है, कितना होता है? रचित कोण 360 डिग्री होता है। ठीक है, अतः 10 मिनट में 10 मिनट में घड़ी की मिनट वाली सुई द्वारा रचित कोण। ठीक है, अब देखो एक घंटा, एक घंटे में 360 डिग्री कितने मिनट में? 60 मिनट में। तो हमें कितना निकालना है? 10 मिनट का। तो देखो इसका हल कितना आ जाएगा? 60 डिग्री। कितना आ जाएगा? 60 डिग्री। 10 से 60 कट जाएगा 6 बार और 6 से छह सौ तीन सौ साठ कट जाएगा 60 बार। तो 10 मिनट में कितना कोण बनाएगी? 60 डिग्री। ठीक है, <clears throat> अब हम क्या लिखेंगे कि इसलिए इसलिए 10 मिनट में 10 मिनट में घड़ी की मिनट वाली सुई, घड़ी की मिनट वाली सुई द्वारा घुमाया गया या घुमा गया चित्र, ठीक है, 21 सेंटीमीटर 21 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले 21 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त में एक वर्त में 60 डिग्री के त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल होगा। ठीक है, 60 डिग्री के त्रिज्या खंड का क्या होगा? क्षेत्रफल होगा। यानी 21 सेंटीमीटर त्रिज्या वाली जो मिनट की सुई है वो 10 मिनट में 60 डिग्री के त्रिज्या खंड का निर्माण करेगी, तो इसका क्षेत्रफल होगा। हमें क्या निकालना है? क्षेत्रफल। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे लघु त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल। इसका क्षेत्रफल लघु त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, सूत्र क्या होता है? पाई आर स्क्वायर थीटा बटे में 360 डिग्री, है ना। तो यहाँ पर हम <clears throat> मान रख देंगे बाईस बटा सात गुणा इक्कीस गुणा इक्कीस, थीटा का मान साठ डिग्री बट्टे में तीन सौ साठ डिग्री। ठीक है, अब देखो साठ से तीन सौ साठ कितनी बार कट जाएगा? छह बार। और यहाँ पर सात से इक्कीस कितनी बार कटेगा? तीन बार। तीन से छह कितनी बार कटेगा? दो बार। दो से बाईस कितनी बार कटेगा? ग्यारह बार। कितना बचेगा हमारे पास? ग्यारह गुणा इक्कीस सेंटीमीटर स्क्वायर। और ग्यारह का जब इक्कीस से गुणा करेंगे तो यह आ जाएगा दो सौ इकतीस सेंटीमीटर स्क्वायर। यही आपका क्या होगा? अभीष्ट हल होगा। ठीक है, यह था आपका प्रश्न संख्या तीन। तो आपका एरिया कितना आ गया? जो लघु त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल था वो आ गया दो सौ इकतीस सेंटीमीटर स्क्वायर। आगे बात करें प्रश्न संख्या चार, दिया हुआ है त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर वाले एक वर्त का एक चाप केंद्र पर साठ डिग्री का कोण अंतरित करता है, तो चाप की लंबाई ज्ञात करो। ठीक है, हमें क्या निकालनी है? हमें चाप की लंबाई निकालनी है। तो हम लिखेंगे कि यहां त्रिज्या बराबर कितना है? चौदह सेंटीमीटर तथा केंद्र पर अंतरित कोण, केंद्र पर अंतरित कोण कितना है? साठ डिग्री। ठीक है, फिर हम लिख देंगे कि हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि चाप की लंबाई बराबर पाई आर थीटा बटे एक सौ अस्सी डिग्री होता है। ठीक है, पाई का मान कितना है? बाईस बटा सात, आर का मान कितना है? चौदह, थीटा का मान है साठ डिग्री बट्टे में एक सौ अस्सी डिग्री। तो देखो साठ से एक सौ अस्सी कितनी बार कट जाएगा? तीन बार। सात से चौदह कितनी बार कटेगा? दो बार। तो ऊपर कितना बचा? चौवालीस बटा तीन। कितना हो गया? चौवालीस बटा तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, ये होगी चाप की लंबाई। अगर भाग देना चाहो तो भाग भी दे सकते हो। तीन एकम तीन, पीछे बचा आपका एक और चार चौदह, तो तीन चौक बारह, पीछे बचा दो, दो और जीरो।
तो <clears throat> दो और जीरो कितना हो गया, देखो तीन एकम तीन, पीछे बचा एक, एक और चार चौदह, तीन चौक बारह, सॉरी कितना आएगा बारह, तो चार बार, तीन चौक बारह, फिर पीछे बचा दो, दो और जीरो बीस, तो तीन छिंग अठारह, वापिस तीन छिंग अठारह, तो चौदह दशमलव छः छः सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, ये हो जाएगी आपके अभीष्ट चाप की लंबाई। आगे बात करें अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होता है, तो आप सबको पता है अर्धवृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, हम लिखेंगे अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। देखो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. अभी कैसा है अर्धवृत्त, तो हम क्या करेंगे दो का भाग दे देंगे, यानी एक बटा दो पाई आर स्क्वायर, ये होता है अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। ठीक है, आगे बात करें प्रश्न संख्या छह की। दिया हुआ है कि सात सेंटीमीटर, क्या दिया हुआ है, सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर कितना कोण बनाती है, केंद्र पर आपके नब्बे डिग्री का कोण अंतरित करती है। तो संगत लघु वृत्त खंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है, संगत लघु वृत्त खंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। ठीक है, चलिए इसको हम अलग पेज पे सॉल्व करते हैं। प्रश्न संख्या छह है। ठीक है, देखो मैं यहाँ पर चित्र बना के समझा रहा हूं, समझ लीजिए। ये आपका कितनी सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त है। ठीक है, ये इसका केंद्र बिंदु है ओ, यहां से ये त्रिज्या खंड का निर्माण कर रहा है, ये आपका त्रिज्या खंड हो गया। ठीक, और <clears throat> इसका नाम दे देते हैं ए और बी, और इसका बिंदु का चाप का नाम पी। अब हमें इस वाले भाग ए पी बी का क्षेत्रफल क्या करना है, ज्ञात करना है। ये क्या है आपका, ये आपका है लघु वृत्तखंड। क्या है, लघु वृत्तखंड। ठीक है, इसका नाम है ए पी बी। तो हम क्या करेंगे, जो ये आपका त्रिज्या खंड है ओ ए पी बी, इसमें से त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल क्या करेंगे, घटा देंगे। ये त्रिज्या कितनी है, सात सेंटीमीटर। कितनी है, सात सेंटीमीटर की आपकी त्रिज्या है। तो यहां पर हम लिख देंगे कि यहां वृत्त की त्रिज्या बराबर कितनी है, सात सेंटीमीटर। ठीक है, तथा जीवा ए बी द्वारा, जीवा ए बी द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण, जीवा ए बी द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण कितना दिया हुआ है, वो दिया हुआ है आपका नब्बे डिग्री। कितना है, नब्बे डिग्री। ठीक है, ये दिया हुआ है आपका नब्बे डिग्री। आगे बात करें <clears throat> संगत लघु वर्तखंड APB का क्षेत्रफल। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इस लघु त्रिज्याखंड के क्षेत्रफल में से त्रिभुज के क्षेत्रफल को क्या करेंगे, घटा देंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि त्रिज्याखंड, त्रिज्याखंड OAPB का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज OAB का क्षेत्रफल। ठीक है, यानी इस त्रिज्याखंड के क्षेत्रफल में से त्रिभुज के क्षेत्रफल को घटा देना है। तो यहाँ पर त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर थीटा बटे 360 डिग्री माइनस यहाँ पर इसका क्षेत्रफल क्या होगा, त्रिभुज का एक बटा दो गुणा ओ ए गुणा ओ बी। ठीक है, अब मान रख देंगे तो बाईस बटा सात गुणा सात गुणा सात, थीटा का मान कितना है नब्बे डिग्री बटे में तीन सौ साठ डिग्री माइनस एक बटा दो सात गुणा सात। ठीक है, देखो यहाँ पर सात से सात कैंसिल हो गया, नब्बे से तीन सौ साठ कट गया चार बार और दो से कट गया दो बार, ये कट गया ग्यारह बार, यानी सतहत्तर बट्टा दो माइनस यहाँ पर कितना हो गया उनचास बट्टा दो, कितना हो गया उनचास बट्टा दो सेंटीमीटर स्क्वायर। अब <clears throat> दोनों के हर बराबर है तो सतहत्तर माइनस उनचास बट्टे में दो सेंटीमीटर स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तैंतीस बट्टा दो सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हो गया आपके लघु वर्तखंड का क्षेत्रफल। ठीक है, आगे बात करें प्रश्न संख्या सात की। यदि किसी वर्त की परिधि और क्षेत्रफल आंकिक रूप से समान है तब वर्त की त्रिज्या क्या होगी। तो यहाँ पर हम लिख देंगे प्रश्न अनुसार वर्त की परिधि बराबर वर्त का क्षेत्रफल, ये प्रश्न के अंदर हमें दे रखा है। वर्त की परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर और वर्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. ठीक है, तो देखो दो पाई गुणा आर बराबर पाई गुणा आर गुणा आर. देखो पाई से पाई कट गया, एक आर से एक आर कट गया, तो बचा क्या, यहाँ पर बचा आर बराबर दो मात्रक या दो इकाई। क्या बचा, आर बराबर दो मात्रक या दो इकाई, यानी हम कह सकते हैं अतः वर्त की त्रिज्या, अतः वर्त की त्रिज्या क्या होगी? दो इकाई होगी, दो इकाई कह लो या दो मात्रक, ठीक है। वृत्त की त्रिज्या कितनी होगी? दो इकाई अथवा दो मात्रक होगी। आगे बात करें प्रश्न संख्या आठ की। देखें प्रश्न संख्या आठ आपके सामने दे रखा है कि 12 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर 60 डिग्री का कोण क्या करती है? अंतरित करती है, तो संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करो। जैसा हमने अभी बताया था, इधर मैं चित्र बना देता हूं। ये समझ लीजिए एक वृत्त है, इसका ये केंद्र है ओ, यहां से त्रिज्या कितनी दी हुई है? 12 सेंटीमीटर की, ये त्रिज्या दी हुई है 12 सेंटीमीटर की। ये आपका चाप हो गया, सॉरी जीवा होगी ओ ए बी, यहाँ पर कोई पी बिंदु है, ठीक है। हमें क्या करना है? इस वाले लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। त्रिज्या कितनी है? 12 सेंटीमीटर। यहाँ पर कोण कितना बन रहा है? 60 डिग्री, ठीक है। तो <clears throat> वही हमें यहाँ पर क्या करना है? सॉल्व करना है। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूं कि यहाँ वृत्त की त्रिज्या बराबर 12 सेंटीमीटर तथा केंद्र पर अंतरित कोण, केंद्र पर अंतरित कोण कितना है? 60 डिग्री है, ठीक है। अब हम कहेंगे संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, ठीक है। वृत्तखंड कौन सा है? ए पी बी, कौन सा है? ए पी बी, जिसको मैंने छायांकित किया है। तो हम क्या कहेंगे? त्रिज्याखंड, त्रिज्याखंड O A P B, O A P B, ठीक है, का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल, ठीक है। त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होता है? पाई आर स्क्वायर थीटा बटे 360 डिग्री माइनस, यहां पर त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? R square sine theta by two गुणा कॉस थीटा बाय टू, ठीक है। अब वहां पर हमने एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई क्यों लगाया था? क्योंकि वहां पर केंद्र पर जो अंतरित कोण था वो कितना था? 90 डिग्री था, ठीक है। इस वजह से हमने वहां पर वो सूत्र लगाया था। अब यहां पर देखो, यहां पर यहां से क्या कॉमन आ जाएगा? देखो आर कॉमन आ जाएगा, R square, R square common आ गया, अंदर बचा पाई थीटा बटे 360 माइनस साइन थीटा बट्टा टू गुणा कोस थीटा बट्टा टू। आर का मान कितना है? बारह। बारह का वर्ग बराबर, सॉरी, गुणा बाईस गुणा सात, थीटा का मान है साठ बट्टे तीन सौ साठ माइनस साइन सिक्सटी बाय टू और कोस सिक्सटी बाय टू। ठीक है, बारह का वर्ग कितना हो गया? एक सौ चौवालीस। यहाँ पर देखो ये कट जाएगा छह से तीन सौ साठ, साठ से तीन सौ साठ छह बार, और <clears throat> यहाँ पर ये आ जाएगा आपका, अगर बाईस बटा सात आप नहीं रख रहे हो तो तीन दशमलव एक चार रख लो, उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर हम कितना रख लेते हैं? तीन दशमलव एक चार। तो यहाँ पर आ जाएगा तीन दशमलव एक चार भाग छह माइनस ये हो जाएगा साइन तीस और कॉस तीस। तो साइन तीस का मान कितना होता है? एक बट्टा दो, और कॉस तीस का मान होता है अंडररूट तीन बट्टा दो। ठीक है, एक सौ चौवालीस तीन दशमलव एक चार बट्टा छह माइनस अंडररूट तीन बट्टे में चार। फिर <clears throat> आगे एक सौ चौवालीस ये तीन दशमलव एक चार बट्टे में छह अंडररूट तीन का मान वन पॉइंट सेवन थ्री बट्टे में चार। और जब हम इस पूरे को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा, <clears throat> देखो छह और चार का एलसीएम कितना आएगा? चौबीस। चौबीस से एक सौ चौवालीस कितनी बार कटेगा? छह बार। तो छह का गुणा हम किससे करेंगे? छह का गुणा करेंगे, इसको जब हम अंदर वाले को सॉल्व करेंगे तो आएगा टू पॉइंट वन एट। तो इसका उत्तर आ जाएगा तेरह दशमलव जीरो आठ वर्ग सेंटीमीटर। कितना जाएगा? तेरह दशमलव जीरो आठ वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, ये था आपका प्रश्न संख्या आठ। आगे बात करें प्रश्न संख्या नौ की। दी गई आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए यदि केंद्र ओ वाले दोनों संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्या 14 सेंटीमीटर और 21 सेंटीमीटर है और कोण एओसी का मान 40 डिग्री दिया हुआ है, है ना। तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि प्रश्नानुसार बड़े वृत्त की त्रिज्या आर बराबर 21 सेंटीमीटर, ठीक है, तथा छोटे वृत्त की त्रिज्या तथा छोटे वृत्त की त्रिज्या स्मॉल आर बराबर 14 सेंटीमीटर, ठीक है। और क्या दे रखा है? कोण एओसी, कोण एओसी बराबर 40 डिग्री, ठीक। अब हम कहेंगे छायांकित त्रिज्याखंड क्या नाम है, ए बी डी सी का क्षेत्रफल। ठीक है, देखो इस छायांकित भाग का निकालना है तो हम इस पूरे का निकाल दे, उसमें से ओ बी डी का क्या करेंगे, घटा देंगे, है ना। तो हम कहेंगे कि त्रिज्याखंड, त्रिज्याखंड ए ओ सी, ए ओ सी का क्षेत्रफल माइनस किसका करना है, ओ बी डी का, माइनस त्रिज्याखंड बी ओ डी कह लो या ओ बी डी कह लो, बी ओ डी का क्षेत्रफल। ठीक है, यानी इस ए ओ सी इसमें से इस छोटे वाले बी ओ डी को घटाना है, तो जो पीछे भाग बच रहा है उसका क्षेत्रफल आ जाएगा। ठीक है, अब देखो यहां पर त्रिज्याखंड के क्षेत्रफल का सूत्र हमें पता है, पाई बड़े वृत्त के लिए आर स्क्वायर थीटा बट्टे तीन सौ साठ माइनस छोटे वृत्त के लिए पाई स्मॉल are का स्क्वायर थीटा बट्टे तीन सौ साठ डिग्री। अब यहां से देखो हम क्या करेंगे, पाई थीटा बट्टे तीन सौ साठ इसको कॉमन ले लेते हैं, अंदर बचेगा कैपिटल आर का स्क्वायर माइनस स्मॉल are का स्क्वायर। तो यहां पर हम मान रख देते हैं, अब पाई का मान कितना रख देंगे, बाईस बटा सात, थीटा कितना था चालीस गुणा तीन बट्टे में सॉरी तीन सौ साठ, फिर कैपिटल आर का वर्ग कितना था इक्कीस का वर्ग माइनस चौदह का वर्ग, है ना। यहां पर देखो चालीस से ये कितनी बार कट जाएगा, नौ बार, तो कितना हो गया बाईस बट्टे में सात गुणा नौ, यहाँ पर इक्कीस का वर्ग चार सौ इकतालीस और चौदह का वर्ग एक सौ छियानवे, कितना हो गया बाईस बटे में सात गुणा नौ गुणा ये हो जाएगा दो सौ पैंतालीस, सात से काट देंगे दो सौ पैंतालीस को कितना आएगा पैंतीस, बाईस गुणा पैंतीस बटे में कितना आ गया नौ। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो पिचासी दशमलव पांच पांच वर्ग सेंटीमीटर। हम यहां पर लिख देंगे कि छायांकित त्रिज्याखंड, छायांकित त्रिज्याखंड ए बी डी सी का क्षेत्रफल बराबर पिचासी दशमलव पांच पांच वर्ग सेंटीमीटर होगा।
ठीक है, ये था आपका प्रश्न संख्या नौ। आगे बात करें प्रश्न संख्या दस की। भुजा चार सेंटीमीटर वाले एक वर्ग के प्रत्येक कोने से एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वर्त का एक चतुर्थांश यानी चौथा हिस्सा काटा गया और बीच में दो सेंटीमीटर व्यास का एक वर्त भी काटा गया। वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करके बताना है। ठीक है, तो देखें पहले प्रश्न को अच्छे से समझते हैं चित्र के माध्यम से, उसके बाद हम इसे सॉल्व करेंगे। तो ये हमने एक चित्र बना दिया है। यहाँ पर इस वर्त की जो पूरी त्रिज्या है, इस वर्त की जो ये सॉरी ये वाला भाग, ये वर्ग है पूरा, इस वर्ग की जो भुजा है वो कितनी है, वो है पूरी चार सेंटीमीटर। कितनी है, चार सेंटीमीटर। फिर ये जो आपका छोटा सा वर्त है इसकी जो त्रिज्या है वो कितनी है, एक सेंटीमीटर। और बीच में जो वर्त है इसकी भी त्रिज्या कितनी है, एक सेंटीमीटर, क्योंकि व्यास कितना है दो, तो त्रिज्या कितनी होगी, एक सेंटीमीटर। एक सेंटीमीटर ये और एक सेंटीमीटर ये। ठीक है, इतना हमें समझ में आया। अब हमें क्या करना है, ये जो बीच का छायांकित भाग है इसका क्षेत्रफल हमें क्या करना है, ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस पूरे वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। फिर ये चारों कोने हैं, तो चारों कोनों मिलके, चारों कोने मिलके क्या करेंगे, दो वर्त बनाएंगे और एक ये अंदर वाला वर्त, यानी तीन वर्त का क्षेत्रफल क्या करना है, घटा देना है। तो जो पीछे का भाग बच रहा है उसका क्षेत्रफल आ जाएगा। ठीक, तो सबसे पहले यहां पर हम कहेंगे प्रश्न संख्या था आपका दस, क्या लिखेंगे कि यहां पर, यहां पर दिए गए वर्ग की भुजा, वर्ग की भुजा कितनी है, चार सेंटीमीटर। ठीक है, फिर वर्ग एबीसीडी का क्षेत्रफल, वर्ग एबीसीडी का क्षेत्रफल क्या होगा, भुजा स्क्वायर यानी चार गुणा चार बराबर सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हो गया इस वर्ग का क्षेत्रफल। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब लिखेंगे आगे कि वर्ग के कोने से, वर्ग के प्रत्येक कोने से काटे गए वर्त के चतुर्थांश की त्रिज्या, त्रिज्या आर वन मान लेते हैं, बराबर कितनी है, एक सेंटीमीटर। कितनी है, एक सेंटीमीटर। ठीक है, अब <clears throat> हमें चारों चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना है, तो हम कहेंगे कि वर्त के चारों चतुर्थांश का क्षेत्रफल, वृत्त के चारों चतुर्थांश का क्षेत्रफल। तो देखो ये चार भाग हैं, चार भाग मिलके ये चतुर्थांश है, तो चार भाग है वो मिलके क्या बनाएंगे, एक पूरा वृत्त बनाएंगे। तो हम क्या करेंगे, चार गुणा प्रत्येक चतुर्थांश का क्षेत्रफल, चार गुणा प्रत्येक चतुर्थांश का क्षेत्रफल। भाई दो चतुर्थांश मिलके क्या बनाएंगे, अर्धवृत्त बनाएंगे। तो चार मिलके क्या बनाएंगे, एक पूरा वृत्त बनाएंगे। तो क्षेत्रफल क्या होगा, चार गुणा पाई आर वन का वर्ग बटे में चार। बटे में चार क्यों लिखा, क्योंकि चतुर्थांश है, चौथा हिस्सा है। तो चार से चार क्या हो गया, कट गया। तो बाईस बटा सात गुणा आपकी त्रिज्या कितनी थी, त्रिज्या थी एक सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये उत्तर कितना जाएगा यहाँ पर, चा, चारों जो चतुर्थांश थे वो मिलकर एक वृत्त बनाएंगे। वृत्त का क्षेत्रफल आ गया बाईस बटा सात वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, अब जो ये बीच में एक छोटा सा वृत्त दिया हुआ है इसका क्षेत्रफल हम कहेंगे कि बीच के वृत्त का व्यास बराबर कितना था, दो सेंटीमीटर, अतः त्रिज्या बराबर, त्रिज्या दे दो are to बराबर दो बट्टा दो, ठीक है, यानी कि एक सेंटीमीटर। कितनी होगी त्रिज्या, एक सेंटीमीटर। अब हम कहेंगे बीच के वृत्त का क्षेत्रफल, बीच के वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा, पाई are to का स्क्वायर। तो ये भी कितना आ जाएगा, बाईस बट्टा सात गुणा एक गुणा एक सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी बाईस बट्टा सात वर्ग सेंटीमीटर। अब हमें क्या करना है, आकृति के छायांकित भाग का क्षेत्रफल। आगे हम लिखेंगे अतः, अतः दी गई आकृति के, आकृति के छायांकित भाग का क्षेत्रफल। ठीक है, तो पूरा वर्ग का क्षेत्रफल सोलह था, उसमें से बाईस बट्टा सात जो कोने पे काटे गए थे और बीच में काटा गया था उसका क्षेत्रफल बाईस बट्टा सात वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, यहां पर सोलह माइनस चौवालीस बट्टा सात वर्ग सेंटीमीटर। अब सोलह का सात से गुणा होगा, कितना होगा, एक सौ बारह माइनस चौवालीस।
बटे में सात वर्ग सेंटीमीटर। तो ये कितना हो जाएगा? अड़सठ बट्टा सात वर्ग सेंटीमीटर स्क्वायर, सॉरी वर्ग सेंटीमीटर। यही आपका क्या होगा? छायांकित भाग का क्षेत्रफल होगा। तो इस तरह हमने आपकी worksheet नंबर 29 के सभी प्रश्नों के हल बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।